नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का सेमीफाइनल का रिजल्ट आ गया है और इस सेमीफाइनल में bharatiya janata party ने ऐसी जीत हासिल की है कि विरोधियों का सुपड़ा साफ हो गया है। जो समाजवादी पार्टी अभी दम भर रही है 2022 के चुनाव में कि हमारी सरकार बनेगी, वो AkhileshYadav अभी मुंह छुपाता घूम रहे हैं, मीडिया वालों को मिल नहीं रहे हैं, बाइट देने को अगर आ रहे हैं तो सोशल मीडिया पे हल्ला फैला रहे हैं कि bharatiya janata party ने घपला किया है और इनके गुंडे कुर्सी पटक रहे हैं, पुलिस से लड़ रहे हैं और वोटों में गड़बड़ हुई है। ये विरोधियों के पास एक ही फंडा है कि जब हार जाएं तो ये कह दो साहब गड़बड़ी हुई है। लेकिन बहरहाल bharatiya janata party ने एक बार आपको बताएं, उत्तर प्रदेश के जिला पंचायत के चुनाव में इतिहास रच दिया है। जी हां, अगर मैं कह रहा हूं इतिहास तो यह इतिहास है कि bharatiya janata party की जो सीटें हैं वो 67 आई हैं और दो सहयोगी दलों की सीट आई हैं। ये आज तक की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा सीटें हैं जो आज तक हुआ है। दूसरी बात, इसमें अगर मैं इतिहास बोल रहा हूं तो bharatiya janata party के शासनकाल में, या यूं कहूं Yogi जी के शासनकाल में एक इतिहास बना है और वो इतिहास ये है कि एक किसान की बेटी, पढ़ने वाली बच्ची, जिसको बच्ची कह रहा हूं, बिल्कुल मेरी बेटी जैसी उम्र की, मतलब समझ लो पढ़ रही है, राजनीति से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन एक अच्छी वक्ता, पढ़ने वाली बच्ची, किसान की बेटी, जो एक रुपया कहीं रिश्वत को या चुनाव में किसी को पैसा देने के लिए खर्च नहीं कर सकती, लेकिन उसके गुणों को देखते हुए yogi adityanath जी के निर्देशन में वो आरती तिवारी को, जो केवल मात्र 21 साल की है, जिला पंचायत का सदस्य बनाया गया और फिर वो निर्विरोध चुनी गई। ये है इतिहास। आपको बताऊं, वो 21 वर्षीय जो छात्रा है, स्नातक में पढ़ती है और वो किसान की बेटी है। ये पहली बार हुआ है कि 21 जो कैंडिडेट हैं निर्विरोध चुने गए हैं, जिसमें गाजियाबाद से ममता त्यागी भी है। और आपको बताएं, मैनपुरी जो गढ़ है समाजवादियों का, वहां 30 साल का रिकॉर्ड टूटा है कि वहां bharatiya janata party ने अपना परचम लहराया है। अब AkhileshYadav जो ये कह रहे थे कि उत्तर प्रदेश में 2022 में समाजवादी की सरकार बनेगी और ये सारे विपक्षी दल मिल रहे थे, अब क्या जवाब देंगे? क्या उनके पास इस बात का उत्तर है? तो वो क्या कहेंगे, आपको एडवांस में बता रहा हूं। वो कहेंगे जिला पंचायत चुनाव अलग है और जो विधानसभा का होगा उसमें हम दम दिखाएंगे। ठीक है, मैं गांव के एरिया से आता हूं, गांव में जितना क्रेज विधानसभा के चुनाव का नहीं होता, उससे ज्यादा क्रेज होता है ग्राम पंचायत का और उससे ज्यादा क्रेज होता है जिला पंचायत के सदस्य का।
और आपको बता दूं, एक केंद्र का मंत्री हो, उसकी इतनी आज इज्जत आबरू गांव के एरिया में नहीं होती, उसकी रिगार्ड इतनी नहीं होती। हालांकि मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन तुलना बता रहा हूं। ग्रामीण एरिया में जिला पंचायत अध्यक्ष अध्यक्ष को वहां सबसे पावरफुल सम्मानित व्यक्ति माना जाता है, क्योंकि वो किसान परिवार से जुड़ी हुई फैमिली का होता है, वो किसानों के बीच का प्रतिनिधि होता है, वो उनका अपना होता है और अपने ही एरिया में रहता है। मंत्री कोई बन गया वो तो लखनऊ आ जाएगा या कोई Delhi चला जाएगा, लेकिन जिला पंचायत का सदस्य उन्हीं के गांव के पकड़ में और उन्हीं के जिले के केंद्र में उनके लिए उपस्थित है, जो गांव के नाली खरंजे विकास के काम कराता है। तो आपको बताऊं, ये जो जिला पंचायत के सदस्य हैं या जिला पंचायत के अध्यक्ष हैं, अब ये जो bharatiya janata party के चुनकर आए हैं, इनको आप ये मान लीजिए कि अभी तक ऐसी कोई सीट होती नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूं ये उप विधायक समझ लीजिए आप इनको, ये एक तरह से उप सांसद समझ लीजिए इनको, क्योंकि ये अभी जो चुनाव आने वाला है उस 2022 के Yogi सरकार का जब दोबारा से आकलन होगा, तब तक लोगों में पहुंच बनाकर, पकड़ बनाकर ये लोग Yogi जी के सरकार की योजनाओं को विस्तार से गांव-गांव में पहुंचाएंगे। और जो ये फर्जी किसान आंदोलन करने वाले लोग हैं, इनका भी जो गढ़ है मुजफ्फरनगर, जहां से राकेश टिकैत जी आते हैं, अपने जिले को नहीं बचा पाए, वहां भी गए और bharatiya janata party ने परचम लहराया है। तो ये जो किसान नेता बनकर के जिला पंचायत सदस्य या जिला पंचायत अध्यक्ष के रूप में अब bharatiya janata party की टीम में आए हैं, ये bharatiya janata party की टीम को गांव-गांव में उत्तर प्रदेश के मजबूत करेंगे, Yogi जी की योजनाओं को किसानों तक बताएंगे और इनकी बात लोग सुनेंगे। मैंने गांव में देखा है कि यदि कोई जिला पंचायत का सदस्य गांव में आ रहा है, ये सूचना मात्र मिल जाए, पूरा गांव स्वागत के लिए खड़ा हो जाता है। अरे भाई, पंचायत, जिला पंचायत के सदस्य साहब आ रहे हैं, मेंबर साहब आ रहे हैं। और जिला पंचायत का अध्यक्ष, उसका तो रुतबा ही क्या, और रुतबा केवल है काम का। आज Yogi सरकार में जो ये चुनाव हुए हैं, ये कभी मोटे-मोटे पैसे वालों के लिए हुआ करते थे, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, कौन कितने में खरीद रहा है, कौन किसको पैसे दे रहा है, और गुंडागर्दी और दुनिया भर की बात है। लेकिन आज जो चुनाव हुआ है, ये आरती तिवारी का चयन बता रहा है कि आज ये जो सरकार है, इसके अंदर ना तो गुंडागर्दी है, ना रिश्वतखोरी है, ना जोर डरा धमकाना है, और केवल यदि है तो योग्यता के आधार पर जो व्यक्ति को देखा गया है कि वो किसी योग्य है, उसको चुन करके आगे लाया जा रहा है। bharatiya janata party ने ये जो मैं छात्रा है आपको बता रहा हूं आरती तिवारी, इसको जिला पंचायत सदस्य बनाकर ये मैसेज देने की कोशिश की है उत्तर प्रदेश के युवाओं को, खास तौर पे युवाओं को, कि Yogi जी का जो विजन है वो युवाओं को ध्यान में रखते हुए है। जिस तरह से लाखों बम्पर भर्तियां उत्तर प्रदेश में बिना रिश्वत दिए और पारदर्शिता से हो रही हैं, इसी तरह Yogi जी ने एक मैसेज दिया है आरती तिवारी के जरिए कि यदि कोई राजनीति में भी इच्छा रखता हो युवा और वो आरती तिवारी जैसा मेधावी हो, जिसको राजनीति की समझ हो, अच्छा बोलना जानती हो, समाज में पकड़ हो, तो उसको Yogi जी अपनी टीम में शामिल करने को तैयार हैं। कोई एक रुपया देने की जरूरत नहीं है। बैकग्राउंड बेशक किसान की हो, गरीब की हो, Yogi जी उसको आगे बढ़ाएंगे। तो इसलिए आपको बता रहा हूं, सेमीफाइनल इसीलिए कहा जा रहा है विधानसभा का कि जैसे ही चुनाव आएंगे, अब आप देखना कि जिनमें योग्यता है, Yogi जी केवल टिकट के टाइम में, अब पहले जैसा चलने वाला नहीं है। ये मेरा आकलन है कि ये मंत्री के कोटे से है, ये संतरी के कोटे से है, ये केंद्र में फला बड़े मंत्री को जानता है। नो, Yogi जी अब उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश जो बनाने में लगे हैं, लगभग काम पूरा हो चुका है, लेकिन अब इस विकास की रफ्तार को और तेज बढ़ाना है और उसके लिए वो जो टीम का चयन करते हैं Yogi जी, वो फाइनल जो करेंगे टिकटों का, आप देखेंगे उसमें कि आपको वो चेहरे मिलेंगे जिनके बारे में आप सोच नहीं सकते। कौन जानता है आरती तिवारी कौन है भाई, पढ़ने वाली बच्ची, कोई सोच सकता है कि जिला पंचायत का सदस्य? मैं तो जितने चुनाव इसके पहले देखता आया हूं जिला पंचायतों के, क्योंकि मैं भी गांव का रहने वाला हूं मेरठ का, भाई साहब लाखों रुपए, 50 लाख से तो ऊपर हो तो जिला पंचायत अध्यक्ष बनने की बात करो, ये लोग कहते थे। लेकिन आज एक स्टूडेंट बन रही है और वो भी लड़की, तो ये Yogi जी का कमाल है। Yogi जी के अलावा इस तरह के कमाल कोई कर नहीं सकता। तो Yogi जी के काम ने बोलकर दिखा दिया है कि वो युवाओं के लिए, गरीबों के लिए, शोषितों के लिए, वंचितों के लिए वो काम कर रहे हैं। और उस काम का इफेक्ट देखिए कि 67 सीट लाना, दो सहयोगी का लाना, 69 हो गई और 75 जिले हैं, उन 75 में जहां 6 ये सपा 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 पे हुआ है, वो बाकी सब सपा हो गया। लेकिन भाई कुछ तो इज्जत बचानी थी, इतने पुराने घराने से चले हैं समाजवाद से। लेकिन अब आप देखेंगे कि जो ये चुनाव आएगा, अब अखिलेश जी इस रिजल्ट को समझ लें, इसी रेशो में आपको वो सीटें मिलनी हैं जो चुनाव में आओगे। आप कह रहे थे सरकार, अरे भैया सरकार तो बहुत दूर, दूर की बात है, आप अपनी इज्जत बचा ले जाओ तो देख लेना। आप मिलो सारे, सब विरोधी दल मिलने को ताल देख रहे हैं, ओवैसी को बुला लो, हैदराबाद से ले आओ, इधर से ले आओ, उधर से मौलाना जोड़ लो, करते रहो तोड़ तोड़, तुम हर चुनाव में करते हो। लेकिन Yogi जी की इस आंधी को रोक पाना तिनकों के वश में नहीं है। ये तिनके यूं उड़ जाएंगे 2022 में, लोग कहेंगे कहां गई सपा, ऐसी सपा होगी। जो बसपा सपा हुई ऐसी इस बार भी होगी। और इस बार आपको बता रहा हूं, मूड है जनता का, और वो मूड जनता का जो उत्तर प्रदेश का है वो है कि Yogi जी के आगे कोई नहीं, Yogi जी हैं तो बस और कोई नहीं चाहिए। तो जनता का मूड, और आपको बता रहा हूं, लोग चाहते हैं कि Yogi जी अगले प्रधानमंत्री हों, और देश का प्रधानमंत्री कैसा हो। Modi जी का परफॉर्मेंस लोगों को याद है जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री बने थे, तीन टर्म में उन्होंने जो काम किए वो आज भी आप जाके देखिए, जो वहां रिवर फ्रंट बने हैं या जो बाकी पुल बने हैं, जो सड़कें हैं, जो कानून व्यवस्था है, उनके बेस पे लोगों ने आकलन किया और उनको देश का प्रधानमंत्री स्वीकार किया। आज वही वर्ड Yogi जी के बारे में उत्तर प्रदेश की जनता बोलती है कि ये ऐसा काम कर रहे हैं जो बिल्कुल, मतलब आप समझिए, इतिहास है उत्तर प्रदेश की राजनीति में। तो उत्तर प्रदेश में 2022 के चुनाव में उत्तर प्रदेश की जनता ने यह तय कर लिया है कि अगला प्रधानमंत्री देश का 2022 के बाद 24 में चुनाव है, ऐसा वोटिंग करो, इतनी सीटें दो कि भाजपा जो राजनीतिक दल है वो ये विचार करे कि प्रधानमंत्री बनाने लायक यदि कोई योग्य व्यक्ति है तो वो yogi adityanath हैं। इस देश का प्रधानमंत्री कैसा हो तो लोग नारा देते हैं Yogi जैसा हो। और इसलिए हम सबकी इच्छा है, मैं उत्तर प्रदेश का वासी हूं, इसलिए आप सबसे आग्रह कर रहा हूं कि भाई प्रण कर लो कि 2022 में Yogi जी को लाना है और भारी बहुमत से लाना है। ये जो लोग हैं ना इधर उधर के घपले घोटाले बदमाश ट्रांसफर पोस्टिंग धंधा ये सब करने वाले राजनीति छोड़कर कहीं नौकरी कर लें या कोई दुकान खोल लें या कहीं खेतीबाड़ी कर लें। राजनीति में ऐसे लोगों के लिए जगह नहीं है। ये उत्तर प्रदेश की जनता बता दे, दो हज़ार जो बाईस में चुनाव अगले साल आने वाला है। वंदे मातरम।